नमस्कार दोस्तों, आज के डेट में अपन बात करेंगे HDFC Bank की। HDFC Bank में ब्रेकआउट होने की संभावना बन रही है। मैंने प्रीवियस वीडियो में भी कहा था, आपने देखा होगा स्टॉक का ट्रेंड इस लेवल से लगातार पॉजिटिव है दोस्तों, और मार्केट की गिरावट के साथ HDFC Bank में गिरावट भी देखने को नहीं मिली। इसी रेंज में स्टॉक काम कर रहा है काफ़ी दिनों से, तो ये एक पॉजिटिव सिग्नल है। बड़ी सेलिंग यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है, तो छोटी मोटी गिरावट के साथ यहाँ पर एक मौका बनेगा। तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन डे कल के डेट के सपोर्ट लेवल की अगर बात की जाए तो छोटी मोटी गिरावट के साथ एक इमीडिएट सपोर्ट बनेगा 1640 का लेवल। अगर उस सपोर्ट को ब्रेक कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा दोस्तों 1600 का, लेकिन सबसे आखिरी सपोर्ट लेवल रहेगा। जब तक नीचे की ओर 1560 का लेवल ब्रेक नहीं करता तब तक ऊपर की ओर ही जाने की संभावना बन रही है, तब तक अपसाइड की संभावना बन रही है। तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसी लेवल से again and again bounce back देखने को मिल रहा है। तो जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं करता तब तक पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। 1560 का सबसे आखिरी सपोर्ट है, 1560 का सपोर्ट टूटा तो फिर आपको 1480 तक की गिरावट नीचे की ओर दिखा सकता है। लेकिन मार्केट का ट्रेंड है पॉजिटिव और मार्केट की गिरावट के साथ यहाँ पर गिरावट भी देखने को नहीं मिली, बड़ी गिरावट, तो ये अभी ब्रेकआउट दे सकता है मार्केट की अपसाइड के साथ। तो इमीडिएट टारगेट है 1680 का लेवल, कल की डेट के लिए पहला टारगेट। 1680 के ऊपर निकला तो ये रिसेंट हाई रेजिस्टेंस का ही काम करेगा 1700 का लेवल। 1700 के ऊपर निकला तो 1780 और आने वाले 6 महीने में 2000 तक के टारगेट भी HDFC Bank ऊपर की ओर दिखा सकता है।